हेलो नमस्ते, चलिए आज बनाते हैं बहुत ही टेस्टी और क्रंची स्नैक्स। तो इसे मैंने कैसे बनाया है आप पूरी रेसिपी ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर मैं ले ली हूँ चार आलू ले ली हूँ, मैंने इसे उबाल लिया था, मैं इसे शाम को बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैं ना दोपहर को उबाल के रखती थी और इसे मैं फ्रिज में रख दी थी, जिससे ये ना अच्छे से ना सूख गया, इसमें पानी पानी नहीं है। जैसे हम तुरंत उबाल के बनाते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा पानी जैसा रहता है ना, ऐसा नहीं है, इसमें अच्छे से सूख गया है ये अंदर से। और ये देखिए, और एकदम ज़्यादा उबालोगे ना तो थोड़ा सा गीला हो जाता है, ऐसा नहीं करना है हमें, एकदम ज़्यादा नहीं उबालना है, मीडियम उबालना है। तो ये देखिए मैंने इस इसके छिलके निकाल लेती हूँ मैं पूरे। और उसके बाद इसमें हम कॉर्न फ्लोर यूज़ कर सकते हो, अरारोट यूज़ कर सकते हो, मैदा यूज़ कर सकते हो या चावल का आटा यूज़ कर सकते हो, आपके पास जो है उससे आप आराम से बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने सभी आलू को अच्छे से मैश कर लिया है। आप हाथ से भी मैश कर सकते हैं और मैशर से भी मैश कर सकते हैं बहुत अच्छे से। इसे पहले हमें दबा के इसका पूरा सब तरफ से अच्छे से मैश करना है। उसके बाद हम इसमें यूज़ करेंगे, हम अरारोट यूज़ कर रही हूँ मैं। ये देखिए इसे मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। ये देखिए अब इसमें हम डाल लेते हैं अरारोट पाउडर। यहाँ पर मैं चार पाँच चम्मच डालूँगी और मैं इसे मिला के पहले मैं देख लूँगी कि अच्छे से इतने में हो जाएगा कि नहीं। अगर हमें और चाहिए रहेगा तो हम एक दो चम्मच और डाल सकते हैं। अब हम इसमें डाल लेंगे एक डेढ़ चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिएगा। अब इस, इसके बाद हम डालते हैं आधा चम्मच ब्लैक पेपर है, ये थोड़ा सा ही है छोटा चम्मच में। और यहाँ पर एक चम्मच हम डाल देते हैं चिली फ्लेक्स और हम डालते हैं इसके बाद पिज़्ज़ा सीजनिंग भी डाल देंगे हम थोड़ा सा, आधा चम्मच के करीब। उसके बाद हम यहाँ पर अदरक और लहसुन को थोड़ा सा कूट लेते हैं अच्छे से। ये देखिए अच्छे से मैश कर लेना है हमें। और उसके बाद हम इसको भी हम इसमें डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी बनेगा ये, एकदम ज़्यादा टेस्टी। आप एक बार खाएंगे तो आप हमेशा बनाकर खाना चाहेंगे, बहुत ही टेस्टी लगता है ये। तो देखिए पूरी रेसिपी देखिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो देखिए यहाँ पर मैं इसे डाल देती हूँ और हम इसे अच्छे से इसके बाद मिला लेंगे।
अब इसमें हम धनिया पत्ती भी थोड़ा सा काट के डाल देते हैं। अब हम इसे मिला लेते हैं। जैसे आटा के लिए हम गूँथते हैं, वैसे ही टाइप का हम इसका एक डो बना लेंगे। अब मैं हाथ से अच्छे से मैश करूँगी, तभी ये अच्छे से मिलेगा, चम्मच से नहीं मिलने वाला। तो यहाँ पर मैं दो चम्मच चावल का आटा भी डाल रही हूँ, क्योंकि इसको डालने से अच्छे से और क्रंची बनेगा हमारा स्नैक्स। तो ये देखिए, अब हैं अच्छे से इसे मिला लेती हूँ हाथ से। इसीलिए इसमें थोड़ा बहुत भी आलू में पानी रहता है ना तो इसमें ज़्यादा अरारोट या कॉर्नफ्लोर लगता है, इसीलिए एकदम पानी सूख जाए तभी इसका यूज़ करना चाहिए। देखिए मैं एक चम्मच और डाली इसमें, क्योंकि थोड़ा सा गीला लग रहा था। तो गीला रहेगा तो बनना मतलब अच्छे से सेप नहीं आएगा, बन तो जाएगा गीला में भी। अब देखिए हो चुका है। अब मैं एक एक लोई तोड़ लेती हूँ, थोड़ा सा हाथ में तेल लगाती हूँ और इसे मैं पाटे में बेल लेती हूँ। ये देखिए मैं आधा कर ली, क्योंकि पाटा में बनाना थोड़ा मुश्किल हो रहा था, तो मैं तोड़ के इसको दो करके, इसको आप कोई सा भी शेप दे सकते हैं, चाहे आप गोल गोल करके भी तल सकते हैं, आप लंबा करके तल सकते हैं, आपको जैसा शेप लगे आप वैसा बना सकते हैं इसे। तो ये देखिए मैं बीच से काट लेती हूँ इसे, इससे आसानी हो गया, जल्दी बन जाएगा। ये देखिए इसको मैं अलग रख लेती हूँ और बाकी के भी मैं बना लेती हूँ। चलिए अब जो आटा बचा है उसको सब थोड़ा थोड़ा करके पहले बना लेते हैं, फिर हम इसे तलेंगे। इस टाइप से बनाने में ना टाइम ज़्यादा नहीं लगता, इसलिए मैं इस टाइप से बना रही हूँ, क्योंकि हम थोड़ा थोड़ा बेलते हैं, मतलब हाथ से भी अगर बनाएंगे ना तो थोड़ा टाइम लग जाता है, इससे आसान तरीके से बन जाता है जल्दी से। ये देखिए बन गया हमारा। और इसको हम रख देते हैं तलने के लिए और कढ़ाई चढ़ा लेते हैं हम तेल डाल के। फिर हम ये सब भी को तल लेंगे।
चलिए अब शुरू करते हैं हम इसको तलना। यहाँ पर कढ़ाई में मैंने तेल डाल लिया है। अब मैं एक एक करके सबको डाल लूँगी तलने के लिए। जितने तेल है जगह उतने में मैं डाल रही हूँ और बाकी को हम सेकंड पार्ट में तलेंगे। ये देखिए मीडियम फ्लेम में हमें इसे तलना है क्योंकि ये बहुत जल्दी तल भी जाती है मतलब ज़्यादा समय नहीं लगता है। देखिए हमें एकदम सुनहरा होने तक इसे तलना है। ये देखिए हो चुका है। अब हम इसे निकालेंगे। देखिए बहुत ज़्यादा अच्छा बना है ये। अंदर से भी कुरकुरा है और बाहर से भी एकदम कुरकुरा बना है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए अब जो बचा है हम सबको तल लेंगे इसी तरीके से। ये बच्चों के टिफ़िन में भी आप इसे डाल सकते हैं और जैसे कोई मेहमान आ गए तो इसे बनाकर दे सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है ये। अगर कुछ नया बनाना है तो आप इस टाइप से बना सकते हैं। ये देखिए ये बन चुका है और बहुत ही टेस्टी लगा खाने में। आप लोग ज़रूर बना के देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। ये बहुत ही टेस्टी और क्रंची थी। तो ये कैसी लगी मेरी रेसिपी आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। ये देखिए कितनी ज़्यादा कुरकुरी है ये और बहुत ही टेस्टी लगी खाने में। तो एक बार तो ज़रूर ट्राई कीजिए आप, आपको बहुत अच्छी लगेगी। मिलते हैं हम अपनी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।